नमस्कार, मैं Saurabh Mishra स्वागत करता हूं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, इस वीडियो हम लोग पढ़ रहे हैं CLIS प्रोग्राम का BLII zero one two course, जिसके ब्लॉक वन में यूनिट नंबर वन स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका टाइटल है Basics of Classification. आइए देखते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले देखेंगे classification का बेसिक, यानी उसकी डेफिनेशन और मीनिंग के समझेंगे क्या होती है classification. Library science के कंसेप्ट में या library science के कॉन्टेक्स्ट में classification का क्या मतलब है। फिर library classification में purpose of library classification and library classification schemes के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, ये चीज़ें कवर करने के बाद हम लोग उसके यूज़ एंड लिमिटेशंस को देखेंगे कि library classification के यूजेस क्या हैं और उसकी क्या-क्या लिमिटेशंस हैं। बहुत छोटा सा बट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि library classification में, library science में classification बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी टॉपिक्स में या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को लेकर। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ वीडियोस पसंद आ रही हो तो ज़रूर लाइक करिए, अपने फ्रेंड लोग के साथ शेयर करिए, और जो भी स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं वो ज़रूर इन सीरीज़ को कंप्लीट करें, सो that कि उनके कंसेप्ट बिल्डिंग का काम अच्छे से हो सके और उसके बाद जब वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो चीज़ें उनके लिए बेटर होंगी, आसान होंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं meaning and definition of library classification. चलिए हम लोग मीनिंग और डेफिनेशन पढ़ने से पहले एक जनरल वे में समझने की कोशिश करते हैं कि library classification क्या होता है। मैं एग्जांपल लेता हूँ। लेट सपोज मेरे पास टेन थाउजेंड बुक्स का एक लॉट है, ठीक है, अभी पब्लिशर्स ने लॉट दिया, अब उन्हें मुझे स्टूडेंट्स को देने के लिए या अपने पैट्रॉन्स को देने के लिए अरेंज करना है। तो मुझे क्या करना चाहिए? वो टेन थाउजेंड बुक्स को बस आ, सीधा जाके अलमीराज में पुट कर देना चाहिए। लेट्स एग्जांपल मैं रख देता हूँ, ठीक है, मैंने सेल्विंग कर दी, बुक्स लाया, पब्लिशर्स ने बुक्स दी और मैंने उनको सीधा अलमीराज में सेल्फ कर दिया, कोई शॉर्ट आउट नहीं किया, मतलब कोई classification का काम मैंने नहीं किया, हिंदी अलग नहीं की, इंग्लिश अलग नहीं की, मैथ्स अलग नहीं की, सोशल साइंस अलग नहीं की, या अलग अलग राइटर्स की बुक्स मैंने सब कुछ मिला के एक साथ रख दिया। अब अगर कोई मेरे पास सर्विस यूज़र आएगा, मेरे पास मेरा कोई पैट्रॉन आता है, तो मैं क्या करूँगा? वो कोई मुझसे बुक डिमांड करेगा और अब मैं उन सभी टेन थाउजेंड की बुक्स में से लॉट में एक एक बुक निकाल के देखूंगा, क्या जो ये स्टूडेंट ने मेरे से हिंदी की इस स्पेसिफिक राइटर की बुक मांगी है, क्या ये वही बुक है? अगर मुझे एक एक बुक निकाल के देखना पड़ जाए तो कितना टाइम लग जाएगा? उसमें से कोई भी कोई कोई बुक मैं मैथ्स की भी निकाल रहा हूँ, मुझे चाहिए सिर्फ हिंदी की बुक, बट मैं मैथ्स की बुक भी निकाल रहा हूँ, मैं इंग्लिश की बुक भी निकाल रहा हूँ, मैं सोशोलॉजी की बुक भी निकाल रहा हूँ, हिंदी की बुक मिल ही नहीं रही है। मे बी वो रेंडमली फर्स्ट टाइम में ही मुझे मिल जाए, या हंड्रेड टाइम पे मिले, या टेन थाउजेंड सबसे लास्ट में वही बुक मिले मुझे जिसकी मुझे रिक्वायरमेंट थी। इससे क्या प्रॉब्लम आएगी? मेरा टाइम गया, बाकी पैट्रॉन्स इंतज़ार कर रहे हैं, उस पैट्रॉन का टाइम वेस्ट हुआ। इसी चीज़ को कंप्लीट, इसी चीज़ को मिनिमाइज़ करने के लिए चलिए एग्जांपल और लेते हैं। अगर हमने अपनी जनरल लाइफ को देखें तो हम लोग ये काम करते हैं, ठीक है, बस इसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है library science के फील्ड में। सब्जी वाले को देखिए, सब्जी वाले के पास एक जो ठेला होता है या जहाँ पे वो बैठता है, वो अलग-अलग सब्जियों को अलग-अलग सेगमेंट्स में अरेंज करे रखता है। प्याज एक जगह रखता है, आलू एक जगह रखता है, भिंडी एक जगह रखता है।
गोभी वो एक जगह रखता है, मिर्च अलग रखता है, ठीक है। जिससे जब भी कोई बायर आता है, अगर उसने सिर्फ भिंडी मांगी तो उसने भिंडी उठा के दे दी, उसको प्याज के लॉट में, आलू के लॉट में से भिंडी छाटनी नहीं पड़ी, जिससे उसका टाइम सेव हुआ, वो चीज़ें ज़्यादा इफेक्टिव रूप में कम कर पाया। इसी तरह से यही काम हम लोग library साइंस के फील्ड में करते हैं, classification को इम्प्लीमेंट करके। जब हमारे पास कोई बुक आती है तो हम उसको एक स्पेसिफिक जगह पे रखते हैं। अगर वो जगह फिक्स्ड है हिंदी की बुक्स के लिए तो उसको हम हिंदी के सेक्शन में रखेंगे, वो साइंस के लिए फिक्स्ड है तो साइंस की बुक साइंस के ही सेक्शन में जाएगी। किसी अगर हमने classification अगर किसी library के किसी सेक्शन में एक स्पेसिफिक राइटर की बुक रखी हुई है तो वो राइटर की बुक एक अलग जगह ही जाएगी। लेट सपोज चेतन भगत की अगर बुक है तो हमने अगर कहीं पे एक चेतन भगत का सेक्शन बना के रखा है तो चेतन भगत की जितनी भी बुक्स हैं वो एक, एक, एक अलग स्पेसिफिक सेक्शन में जाएगी। हैरी पॉटर की जो सीरीज़ है, हैरी पॉटर्स की बुक्स हैं, वो एक हैरी पॉटर के सेक्शन में ही रखी जाएगी, उसको साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री की सेक्शंस में नहीं रखा जाएगा। बस यही काम हम लोग library classification में करते हैं। लेकिन जब बुक्स बड़ी होती हैं, जब लाइब्रेरीज बड़ी होती हैं, जब हमारे पास लाख, टेन लाख बुक्स होती हैं, तो उन चीज़ों को अरेंज करना थोड़ा सा हमारे लिए टिपिकल हो जाता है और उसके लिए हम लोग हेल्प लेते हैं classification स्कीम्स की, ठीक है। चलिए अब समझते हैं classification स्कीम के मतलब या मीनिंग्स जो जनरल टर्म में है। इन जनरल टर्म में क्या होता है, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ग्रुप्स और categorize according to establish criteria specific specifically in the class और कैटेगरी। किसी भी बुक्स को या किसी भी चीज़ों को सिस्टमेटिकली अरेंज कर रखना classification कहलाता है। इसी चीज़ को हम लोग अगर library साइंस के टर्म में देखें, a library classification is a system of knowledge organizing by which library resources are arranged and ordered systematically. Library science के जितने भी हमारे library में जितने भी हमारे रिसोर्सेज हैं, बुक्स हैं, पीरियोडिकल्स हैं, मैगजीन्स हैं, इन सभी चीज़ों को एक स्पेसिफिक ऑर्डर में अरेंज करना, सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज करना, सो that कि जब भी हमें उनकी रिक्वायरमेंट हो हम उसको ईजिली एक्सेस कर सकें, अपना टाइम सेव कर सकें, Librarian का टाइम सेव हो, हमारे रीडर्स का टाइम सेव हो और जो हमारी library की रिसोर्सेज हैं उनका फुल यूटिलाइजेशन हो सके, ठीक है। इसी पर्पज़ को सॉल्व करने के लिए हम लोग library classification की जैसी चीज़ें करते हैं। Library classification use a notation system that represent the order of topic in the classification and allow you allow it's to be stored in that order. बस library classification करते समय हमें कुछ स्कीम्स का ध्यान रखना पड़ता है। वो क्या होती हैं अभी हम लोग इसी वीडियो में पढ़ेंगे और इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डीडीसी की डिटेल वीडियो पढ़ेंगे, ठीक है, उसके बारे में अच्छे से समझेंगे। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, एक स्कीम लेते हैं जिसमें हम लोग डीवी डेवी डेसिमल classification, जिसको हमने अभी शॉर्ट फॉर्म में बोला डीडीसी, इस classification स्कीम की हेल्प लेकर या किसी और classification की स्कीम्स का हेल्प लेकर एक उसको नंबर असाइन करते हैं अपने डॉक्यूमेंट को और उसी डॉक्यूमेंट के नंबर से उसको चीज़ें हम लोग अरेंज या ऑर्डराइज करते हैं, ठीक है।
चलिए next, the goal of the classification in library is primarily to arrange books on a shelf and make entries in a catalogue और index. Classification is a key to open access system. Classification में क्या करते हैं हम लोग, कुछ एंट्रीज बनाते हैं, कैटलॉग कार्ड्स या हमारे जो इंडेक्स होता है, कैटलॉग कार्ड क्या होता है, एक कार्ड है, ठीक है, कैटलॉग बॉक्सेस में कार्ड होते हैं और उसी कार्ड्स में हम लोग क्या करते हैं, उस बुक्स की, किसी भी हमारे डॉक्यूमेंट्स की बिब्लियोग्राफिक एंट्रीज करते हैं। उसका नाम, बुक का नाम लिखते हैं, ऑथर का नाम लिखते हैं, एडिशन कौन सा है, पब्लिकेशन, पब्लिशर कौन सा है, किस ईयर में पब्लिश हुई थी, कौन सा एडिशन है, कितने पेज नंबर्स हैं उसके, ठीक है। ये जितनी भी इंफॉर्मेशन, ये बिब्लियोग्राफिक इंफॉर्मेशन है, वो हम एक कैटलॉग कार्ड में बना के एक जगह अरेंज कर देते हैं, ताकि हमारे जब पैट्रॉन्स आते हैं या रीडर्स आते हैं तो वो एक एक जगह बुक्स में सेल्फ पे जाके ना उनको ढूंढना पड़े, उसी एक जगह कैटलॉग कार्ड से जो कैबिनेट्स होते हैं वहाँ से देख लें और वहाँ से चीज़ें शॉर्ट आउट कर लें कि ये बुक्स हमें किस सेल्फ में कहाँ पे मिलेगी, ठीक है। श्रेयस एक हमारे फिलोसफर थे library साइंस में, उन्होंने डिफाइन किया है library में classification को, the arrangement of books on shelf और description to them in a manner which is most useful to them who read it. कुछ इस तरह से चीज़ें अरेंज करना, ऑर्डराइज करना, सिस्टमेटिकली करना और बुक्स में एक ऐसे कुछ नोटेशंस को पेस्ट करना जिससे जो हमारे रीडर्स हैं वो ईजिली एक्सेस कर सके उस बुक को और सही समय पे, सही टाइम पे उनको उनकी बुक्स तक पहुंचाया जा सके, उनका टाइम सेव किया जा सके, ठीक है। In library classification a class number is assigned to each and every document by using a classification scheme. This class number represent the specific subject of the that book in a artificial language. अभी हम लोग पढ़ेंगे डीडीसी के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ। डेवी डेसिमल classification एक classification स्कीम है और इस classification स्कीम में हर सब्जेक्ट को एक नंबर असाइन किया गया है, वो एक आर्टिफिशियल नंबर है, ठीक है। और उस नंबर से हम लोग अलग अलग सब्जेक्ट्स को अलग अलग नंबर्स देते हैं और उसी तरह से classification स्कीम्स को हम लोग अलग अलग सिस्टम में अरेंज करते हैं। अभी इसके वीड-, इसी वीडियो में हम लोग उसको थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट है पर्पस ऑफ library classification. क्या पर्पस सॉल्व होता है library classification का या किस पर्पस से हम लोग library classification करते हैं। पहला purpose, save the time of the user, ठीक है, अपने अपने यूज़र का टाइम सेव करना है। बुक्स को इस तरह से क्लासीफाई करिए, इस तरह से अरेंज करके रखिए ताकि Librarian को भी ईजी हो बुक्स को एक्सेस करना, पैट्रॉन्स के लिए भी ईजी हो, उनको पता हो कि library में कौन-कौन से मटेरियल्स अवेलेबल हैं, उनका टाइम हो सके। ये बहुत बेसिक फंडामेंटल्स हैं या पर्पस है library में classification करने का। कुछ और सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव होते हैं बट ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे क्या है कि हमारे डॉक्यूमेंट्स ईजिली हमें मिल सके, क्विकली एक्सेस हो सके, library का टाइम, Librarian का और यूज़र का टाइम सेव हो सके, जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनका बेस्ट यूटिलाइजेशन हो सके। अगर बुक्स रखी हुई हैं और पता ही ना हो यूज़र्स को या Librarian को हमारे पास इस टॉपिक की, इस टाइटल की बुक हैं, तो वो वो जो मटेरियल है हमारे पास, वो डॉक्यूमेंट है, वो यूज़ ही नहीं होगा, उसका कोई पर्पज़ सॉल्व नहीं होगा हमारी लाइब्रेरी में उसको रखने का, ठीक है। तो कुछ इस तरह से चीज़ें रखना, अरेंज करना, उसको ऑर्डराइज करना, सो that कि लाइब्रेरियन का और यूज़र का टाइम सेव हो सके और डॉक्यूमेंट्स हमारे ईजिली एक्सेस हो सकें हमारे यूज़र्स तक, ठीक है। नेक्स्ट है library classification स्कीम्स। कुछ स्कीम्स के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। बहुत सारी स्कीम्स होती हैं लाइब्रेरी में क्लासीफाई करने में। बहुत सारे लोगों ने जो library science के फील्ड से जुड़े हुए हैं उन्होंने अलग अलग classification स्कीम्स दी हैं, बट उसमें से कुछ ऐसी स्कीम्स हैं जो हम लोग जनरली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और पूरे वर्ल्ड वाइड में मेजरली वो स्कीम्स यूज़ होती हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं डेवी डेसिमल classification, इसका शॉर्ट फॉर्म डीडीसी है। ये सबसे पहले जो आई थी स्कीम वो आई थी 1876 में। पूरे library science के वर्ल्ड में सबसे पहले जो स्कीम आई थी वो यही आई थी डीडीसी। इसके जो फाउंडर थे वो मेलविल डेवी थे, जिनके बारे में जो father of library science world के लेवल पे जो फादर ऑफ library science कहलाते हैं वो है मेलविल डेवी, ठीक है। उन्होंने ये classification स्कीम दिया था 1876 में। और जो है वो है यूनिवर्सल डेसिमल classification, यूडीसी कहते हैं, ये सबसे पहले आई थी नाइन एटीन नाइन्टी फाइव में। इसके बाद library of Congress classification LCC 1902 में आई थी और फिर आया था colon classification CC 1933। Colon classification father of Indian library science doctor S R Ranganathan के द्वारा बनाया गया classification स्कीम है, इसको सीसी कहते हैं और ये आया था सबसे पहले 1933 में। library of Congress classification, देखिए हमारे इंडिया में एक पार्लियामेंट है, ठीक है, संसद है हमारी, और उस संसद में जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं रखे गए हैं उनको सिस्टमेटिकली अरेंज करके रखना, क्योंकि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, कॉन्स्टिट्यूशन की बहुत सारी स्पीचेज हैं, अलग-अलग मेंबर्स ने अलग-अलग टॉपिक्स पे अलग-अलग बातें कही हैं, डिबेट्स हुई हैं, डिस्कशंस हुई हैं, वो सारी डिस्कशन डिबेट्स रिकॉर्डेड हैं, ठीक है, उनको लिखा गया है और वो सारी रिकॉर्डिंग्स कहीं ना कहीं, मतलब जो रिटर्न डॉक्यूमेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं सिस्टमेटिकली अरेंज्ड हैं। जो हमारी पार्लियामेंट फंक्शन करती है डे टू डे में, है ना, जो अभी भी फंक्शन कर रही है, उसको किस तरह से वहाँ पे किस मेंबर ने क्या बोला, किस टॉपिक पे क्या बहस हुई, उन सब चीज़ों को रिकॉर्ड रखा जाता है और उनको सिस्टमेटिकली अरेंज करके रखना होता है। तो उसके लिए हमारे पास हमारी लाइब्रेरी में हमारी जो, हमारी जो पार्लियामेंट है, इंडियन पार्लियामेंट, वहाँ पे एक स्कीम है, वो यूज़ करते हैं। इससे पहले जो अमेरिका है, अमेरिका में जो पार्लियामेंट है उसको कांग्रेस कहते हैं, ठीक है, और वहीं से ये स्कीम आई थी library of Congress classification. America की पार्लियामेंट में जो आ, उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वो जो कॉन्स्टिट्यूशन बनने समय डिस्कशन डिबेट हुआ, जो डे टू डे लाइफ में जो पार्लियामेंट रन करती है उसमें जो डिस्कस डिबेट होता है, उनको जो रिकॉर्ड करके रखना होता है, रखते हैं, और वो किस तरह से क्लासीफाई करते हैं, उस classification को करने के लिए एक स्कीम बनाई गई थी जिसका नाम है library of Congress classification, जो सबसे पहले आई थी 1902 में। ये पहले सिर्फ कांग्रेस यानी अमेरिका की पार्लियामेंट में यूज़ होती थी, बाद में इसको पूरे अमेरिका लेवल पे और फिर इसको वर्ल्ड लेवल पे यूज़ किया जाने लगा, जो मेनली अभी भी ज़्यादातर सिर्फ पार्लियामेंट में, लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस पार्लियामेंट में ही यूज़ होती है, ठीक है। अब इसमें से जो मेनली इंडिया में यूज़ हो रही है वो है डेवी डेसिमल classification डीडीसी, और उसके बाद होती है colon classification CC. World wide level पे डीडीसी, डेवी डेसिमल classification ज़्यादा फेमस या ज़्यादा पॉपुलर स्कीम है क्लासीफाई करने का डॉक्यूमेंट्स को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि किस तरह से हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं, क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं हमें लाइब्रेरी में classification को करने के लिए। इसमें सबसे पहले देखते हैं, सबसे पहले जो स्टेप होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपके पास हो तो उस डॉक्यूमेंट में सबसे पहले हम देखते हैं कि उसका सब्जेक्ट क्या है। मैंने आपको बताया डीडीसी में बहुत सारे सब्जेक्ट्स को अलग-अलग नंबर्स दिए गए हैं, ठीक है, वो पहले से प्री डिफाइंड नंबर्स हैं। अब हमें, हमारे पास जो बुक आई है, हमारे पास जो टाइटल है बुक का, वो हमें देखना पड़ेगा कि किस सब्जेक्ट का है। ये हमारे नॉलेज, हमारे कॉमन सेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। कोई भी बुक अगर आपके पास आती है तो आप अंदाज़ा लगाइए, आप अपने नॉलेज पे, अपने कॉमन सेंस पे सोचने की कोशिश करिए कि ये जो बुक है वो किस सब्जेक्ट से हो सकती है, किस सब्जेक्ट से रिलेटेड हो सकती है, ठीक है। अगर आपको सब्जेक्ट मिल गया तो आपके पास जो डीडीसी की समरीज़ हैं, डीडीसी की class summary one, summary two, summary three, अभी मैं आपको बताऊंगा इन समरीज़ के बारे में। तो उन समरीज़ में जो क्लास नंबर है वो आप वहाँ से ले लीजिए, ठीक है, मेन क्लास नंबर। वो किस डिसिप्लिन की है, सब्जेक्ट मिल गया, उसके बाद वो सब्जेक्ट्स में फर्दर डिसिप्लिन्स होते हैं, जैसे साइंस, साइंस में फिर फिजिक्स होता है, फिर केमिस्ट्री होता है, फिर बायो होता है, बायो केमिस्ट्री होता है, ठीक है, और केमिस्ट्री में फिर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, केमिकल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। हिस्ट्री में आप फिर अगर देखेंगे तो मेडिवल हिस्ट्री है, वर्ल्ड हिस्ट्री है, इंडियन हिस्ट्री है, अफ्रीकन हिस्ट्री है, ठीक है, मेडिवल हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री और एशियंट हिस्ट्री। सब्जेक्ट के बाद उसके जो डिसिप्लिन्स हैं उनको, उनको क्लासीफाई करने की कोशिश करिए। ये भी कहीं ना कहीं हद तक आपकी नॉलेज, आपकी जो कॉमन सेंस है उसके ऊपर डिपेंड करता है। जब आपके पास सब्जेक्ट मिल गया और उसका जो डिसिप्लिन है वो मिल गया तो आप अपनी जो डीडीसी है उसके क्लास, उसके स्कीम्स में जाइए, ठीक है, उसके स्कीम्स में जाके आप उसका जो मेन क्लास है वो खोजने की कोशिश करिए। अभी हम थोड़ी देर में उसको समझेंगे और अगर आपको मिल जाए तो फिर classification नंबर आपको ईजिली मिल जाएगा। इतना आसान नहीं होता है। फिजिकली जब आप डीडीसी में काम करेंगे, जब आपके पास डीडीसी की तीनों वॉल्यूम्स होंगी, तब जाके आपके पास ये चीज़ें, तब आप किसी भी एक टाइटल को क्लास नंबर देने में आप सक्षम हो पाएंगे। इसके बारे में इसी के बाद जो हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा या जो आपकी CLIS प्रोग्राम का जो सेकंड यूनिट है इसी ब्लॉक का, उसमें हम लोग थोड़ा सा इसको डिटेल में क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए अभी देखिए, अभी जो आप ये वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें फर्स्ट समरी, मैंने आपको यहाँ पे फर्स्ट समरी दी है जिसमें पूरी यूनिवर्स नॉलेज को डेविड मेलविल डेवी ने टेन मेन क्लासेस में डिफाइन किया है, जिसमें सबसे पहले देखते हैं computer science, information and general work को आता है। यहाँ पे देखिए कुछ नंबर्स पहले से ही लिखे हुए हैं, यही नंबर्स हैं जो प्री डिफाइंड नंबर्स हैं किसी भी सब्जेक्ट्स को लेकर। जैसे Computer science information and general works के लिए ज़ीरो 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 नंबर दिया गया है। वन ज़ीरो ज़ीरो दिया गया है फिलोसफी एंड साइकोलॉजी को लेकर। फिलोसफी और साइकोलॉजी से रिलेटेड अगर आपके पास कोई टॉपिक है तो उसके लिए आप वन ज़ीरो ज़ीरो इसका मेन क्लास बनेगा आपका। रिलीजन से रिलेटेड कोई टॉपिक है तो टू ज़ीरो ज़ीरो। स्टूडेंट्स प्लीज़ ध्यान रखिए, इसको 100, 200, 300 नहीं कॉल करना, ये, ये नहीं है इसका मतलब बोलने का तरीका, इसको 200, 300 पढ़ना है, ठीक है। उसी तरह लैंग्वेजेस के लिए फोर हंड्रेड, फोर ज़ीरो ज़ीरो है, साइंस के लिए फाइव ज़ीरो ज़ीरो है, टेक्नोलॉजी के लिए six zero zero, art and recreation के लिए सेवन ज़ीरो ज़ीरो, लिटरेचर के लिए एट ज़ीरो ज़ीरो और नाइन ज़ीरो ज़ीरो आएगा हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी के लिए। ये फर्स्ट समरी है डीडीसी की। बहुत सारी पूरी यूनिवर्स के नॉलेज को टेन मेन क्लासेस में डिवाइड किया गया है। अब चलिए हम लोग देखते हैं सेकंड समरी और थर्ड समरी, ठीक है। ये सेकंड समरी थर्ड समरी हमें कहाँ से मिलेगी, कहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, ये देखिए। ये मैंने डीडीसी का समरीज़ मैंने गूगल पे टाइप किया डीडीसी समरी पीडीएफ, ठीक है, वहाँ से मुझे ये पीडीएफ मिल गया है। आप भी चाहेंगे तो मैं आपको यहाँ पे जो अपना मेरा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे मैं इसको फॉरवर्ड कर दूँगा, आप वहाँ से इसको ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप गूगल से जाके डीडीसी समरी पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट समरी है, इसके यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कुछ बेसिक बातें बताई गई हैं आपको डीडीसी को लेकर, ठीक है। यहाँ पे डीडीसी की कुछ डिटेल्स दी गई हैं, ओसीएलसी जो इसका पब्लिकेशन कर रहा है वो यहाँ पे इसके बारे में कुछ डिटेल एडिशंस के बारे में है, उसकी हिस्ट्री दिखाई गई है, हिस्ट्री बताई गई है, आप उसको पढ़ सकते हैं। मैं आपसे इसकी समरी के बारे में यहाँ पे वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ। चलिए, इसकी जो फर्स्ट समरी है, फर्स्ट समरी इसमें टेन मेन क्लासेस में इसको डिवाइड किया गया है। टेन मेन क्लासेस के बारे में मैंने अभी आपको इससे पहले थोड़ा सा बताया। अब इसी टेन मेन क्लासेस को फर्दर डिवाइड किया गया है अदर मेन क्लासेस में, टेन मेन क्लासेस में। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें हंड्रेड डिवीजन है सेकंड समरी, ये देखिए यह है सेकंड समरी, और इसी सेकंड समरी में जो टेन मेन क्लासेस हैं उसको फर्दर डिवाइड किया गया है हंड्रेड में। ये देखिए यहाँ पे computer science and computer science knowledge and system, ये इसका जो मेन क्लास था uh, वहाँ पे समरी वन में, इसी को फिर देखिए bibliography zero one zero, library information science zero two zero, ठीक है, इसी तरह से डिवाइड किया गया है। वन ज़ीरो ज़ीरो किसका था? फिलोसफी का। अब फिलोसफी को फर्दर टेन मेन क्लासेस में, टेन क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिसमें वन ज़ीरो ज़ीरो है मेटाफिजिक्स, फिर वन ज़ीरो टू है एस्ट्रोमोलॉजी, ठीक है, इसी तरह से psychology one one five zero, logic one six zero, ethics one seven zero, इस तरह से डिवीज़न उसका हुआ है, ठीक है। रिलीजन को देखेंगे तो रिलीजन का फिर फर्दर यहाँ पे टेन डिवीज़न हुआ है। इसी तरह से थ्री ज़ीरो ज़ीरो मेन क्लास थी social science, sociology and anthropology, उसके बाद फिर फर्दर डिवीज़न हुआ है यहाँ पे। लैंग्वेज फोर ज़ीरो ज़ीरो था और लैंग्वेज के बाद फिर फर्दर डिवीज़न हुआ है यहाँ पे इसका, ठीक है। इसी तरह से साइंस मेन क्लास थी, इसका फिर फर्दर टेन डिवीज़न। फिर हमारे पास टेक्नोलॉजी सिक्स ज़ीरो ज़ीरो मेन क्लास थी, इसके बाद यहाँ पे उसका फर्दर टेन डिवीज़न। सेवन ज़ीरो ज़ीरो आर्ट्स था, उसका फर्दर टेन डिवीज़न। एट ज़ीरो ज़ीरो लिटरेचर, था उसका फर्दर डिवीज़न, 900 हिस्ट्री थी उसका यहाँ पे फर्दर डिवीज़न, ठीक है। ये हमारी है सेकंड समरी। अब इस सेकंड समरी के बाद ये जो मेन क्लास, ये जो मेन क्लासेस इसका 10 डिवीज़न हुआ था, इसको फर्दर और अलग-अलग सेगमेंट्स में डिवाइड किया गया है, जिसको यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ये थर्ड समरी है, ठीक है। इसको नाम दिया गया है थाउजेंड सेक्शंस। अब यहाँ पे एक जो मेन क्लास थी जो सबसे पहले समरी 1 में हमने देखी थी, उसके फर्दर थाउजेंड्स डिवीज़न किए गए हैं। यहाँ पे देखिए 000 किसका था, computer science information and general work का। इसको देखिए फर्दर यहाँ पे 1000 डिवीजन्स किए गए हैं, यहाँ पे 90999 तक, ठीक है। अभी एक एक पढ़ना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, आपके पास जब ये पीडीएफ जाएगी आप वहाँ पे इसको डिटेल देख सकते हैं। बस मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ, यहाँ पे जो 000 था उसका फर्दर 1000 डिवीज़न किया गया है, जो ये मेन क्लास थी उसको फर्दर 1000 में डिवाइड किया गया है। इसी तरह से देखिए ये सॉरी वो 00 थी, ये 100 जिसका मेन क्लास थी psychology and philosophy and psychology. अब आप देखिए फिलोसफी एंड साइकोलॉजी को यहाँ पे फर्दर 1000 में डिवाइड किया गया है, ठीक है, ये देखिए। फिर यहाँ पे 200 इसका टाइटल था रिलीजन, रिलीजन में 10 मेन क्लासेस बनाई थी सेकंड समरी में, और उन 10 मेन क्लासेस को फर्दर यहाँ पे डिवाइड किया गया है थाउजेंड्स में, ठीक है। उसी तरह से 300 सोशल साइंस, इसको फर्दर डिवाइड किया गया है। 400 लैंग्वेज, इसको भी फर्दर फिर 1000 में डिवाइड किया गया है। 500 नेचुरल साइंस एंड मैथमेटिक्स, इसको फिर फर्दर 1000 में डिवाइड किया गया है। 600 है टेक्नोलॉजी, इसको भी 1000 में। 700 आर्ट, इसको भी 1000 में। 8 रिलीजन लिटरेचर, इसको भी 1000 में, और यहाँ पे 900 हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी। तो ये इस तरह से स्टूडेंट्स यहाँ पे इसका डिवीज़न हुआ है। मैंने अभी आपको बताया, जो मैंने आपको डीडीसी समरी दिखाई, इसमें मैंने आपको बताया कि किस तरह से मेलविल डेवी ने यूनिवर्स की होल नॉलेज को अलग-अलग क्लासेस में डिवाइड करके रखा हुआ है, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट स्टेप है किसी भी सब्जेक्ट को, किसी भी टॉपिक को क्लासीफाई करने के लिए, ठीक है। जब आपके पास डीडीसी फिजिकल लेवल में अवेलेबल होगी, आप अपने स्टडी सेंटर में जाएंगे, वहाँ पे आपको रियल में मेन क्लास निकालना या बताना पड़ेगा। इसी की नेक्स्ट वीडियो में मैं थोड़ा सा कोशिश करूँगा आपको डीडीसी की रियल बुक्स से किस तरह से नंबर्स बनाए जाते हैं, किस तरह से डीडीसी को देखा जाता है, उसके बारे में समझाने की। बट फिर भी वीडियोस के माध्यम से ये समझा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, बट जब भी आप कभी अपने स्टडी सेंटर जाएं वहाँ से ज़रूर डीडीसी की बुक्स लेकर ये काम, ये प्रैक्टिकल करने की कोशिश करें। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का है uses of library classification. Uses of library classification. Library classification के यूजेस क्या थे, मैंने आपके पहले बताया है। यूज़र का टाइम सेव करना, रीडर का टाइम सेव करना, बुक्स को प्रॉपरली लोकेशन में फिक्स करना, ठीक है। अब उन रिसोर्सेज को, जो library रिसोर्सेज हैं वो प्रॉपरली यूटिलाइज हो सके, उनका फुल यूटिलाइजेशन हो सके, इन सब चीज़ों को फिक्स करना, ठीक है। तो ये कुछ मेन यूजेस हैं library classification के।
नेक्स्ट है लिमिटेशंस। कुछ लिमिटेशंस होती हैं, हर हर चीज़ अपने आप में फिक्स्ड मतलब कंप्लीट नहीं होती, कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ के कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लिमिटेशंस होते हैं। और library classification में कुछ लिमिटेशन है जिसमें देख सकते हैं कि जो library classification है वो दो क्लासीफायर जो क्लासीफाई करने के लिए असाइन होते हैं, वो हो सकता है कि किसी एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट को बोलें कि नहीं ये हिस्ट्री में नहीं आना चाहिए, ज्योग्राफी में आना चाहिए, कोई बोलेगा नहीं जिस ये ज्योग्राफी में नहीं ये हिस्ट्री में आना चाहिए। मैं एग्जांपल लेता हूँ एक टॉपिक का, जैसे जियो पॉलिटिक्स। अब कोई बुक है जिसका टाइटल ही जियो पॉलिटिक्स है, ठीक है, India and their competitive geopolitics. अब ये जियो पॉलिटिक्स वर्ड आ गया तो जियो पॉलिटिक्स में ज्योग्राफी भी है और पॉलिटिक्स भी है। तो अब एक क्लासीफायर बोलेगा कि सर इसको ज्योग्राफी सेक्शन में रखिए, दूसरा बोलेगा नहीं सर इसको पॉलिटिक्स सेक्शन में रखिए। तो कोई भी classification अपने आप में कंप्लीट नहीं है और दो क्लासीफायर जो classification करने के लिए होते हैं वो अलग-अलग स्कीम्स के तहत किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक को अलग-अलग रख सकते हैं। ये इसकी एक लिमिटेशंस हैं, ठीक है। कोई भी, कोई भी अपने आप में classification स्कीम कंप्लीट नहीं है। कोई भी classification स्कीम पूरी दुनिया की होल नॉलेज को अपने classification स्कीम में जस्टिफाई नहीं कर सकती, ठीक है। ये इसकी लिमिटेशंस हैं। और क्योंकि यूनिवर्स का नॉलेज हमेशा बढ़ रहा है, ठीक है, अलग-अलग सब्जेक्ट्स आ रहे हैं। आज से सौ साल पहले जब मेलविल डेवी और ये लोग classification स्कीम बना रहे थे तो कंप्यूटर साइंस जैसी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी, प्रोग्रामिंग, कोडिंग, ये सब वर्ड्स नहीं हुआ करते थे, लेकिन अब आ चुके हैं, ठीक है। तो यूनिवर्स का नॉलेज हमेशा अपडेट हो रहा है, बढ़ रहा है। तो कोई भी classification स्कीम ये दावा नहीं कर सकती कि मेरे पास ही पूरी यूनिवर्स की होल नॉलेज का classification अवेलेबल है, ठीक है। ये इसके कुछ लिमिटेशंस ही आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपसे कुछ बेसिक बातें डिस्कस की। आई होप कि वीडियो आपको क्लियर हुई होगी, ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कमेंट्स है, कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे ज़रूर रिप्लाई करूँगा या फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के जो कमेंट्स आते हैं उनको मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए नोटिफिकेशन वाला बटन दबाइए, सो दैट कि जब भी मैं कोई नोटिफिकेशन वीडियो अपलोड करूँ आप लोग के पास नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।